परणतु तमाम विपक्षी पार्टी ओ तमाम सत्ताधारी पक्ष साथे जुड़ाईला पक्षो 2024 नी लड़ाई पहला पोतानी होडी नी सढ मजबूत करवानी तयारी मा लागी गया शे पीम बोडिये जहरे संसर्द मां उल्लेक करियों के एक अकेला सप्प्य भारी तेमनी सामे विपक्ष औने सत्ता पक्ष बच्चे वार पलट वार तो चालू शे पन एक तरफ पटना मां जे बैठक मड़ी ते बाद महराष्ट मां जे राच्किय चेप्टर चर्चायू पहला शिवसेना मां थी शिंदे जूत अने बाद मां एंसीपी मां थी शरत पवार ना भत्री जा अजित पवार नुझूत बांग्टूट थाई रही शे बांग्टूट ना संकेत आगर पर मर्शे पन चोवीस पहलानी आल राई मां जैरे विपक्ष दरेक मखते एक मंज पर परिवारवाद में मुद्धोपन आभियो पन लराई बेजर चोवीस नीशे आमा घना नेता हो बेल पर शे घना नेता हो सामे तपास चाली रही शे चतापन महाराष्टमा केबिनेटना मंत्री बनी गया ता बद्दू चालतू रहे शे पन बेदर एक साथ है बिजेपी ये 308 वतावियो बेजर रोगनीसमा आवकतेशू स्थिती में अकेला सप्पे भारी सामे एक व्यक्ती सवपर भारी शे अत्वा तो तमाम जो साथे मने विपक्षी दरो तो बिजेपी माटे तकलीप शे अत्वा तो एंडिय माटे तकलीप शे सगरू कुटुम अव्याख्या माँ बन्ने जे गढ़बंधन शे तेनी मुक्षेपाइचियों मानी रेशे। गना ततस्थ पन शे अपना दर ना बेभाग शे कोई एंडिय माँ शे आने कोई इंडिय माँ शे जे आज नाम आप्यू। राहूल गांदी कहे शे इंडिया वर्सिस एंडिय नी लडाएशे। फुल्फोम आपने आगर जेता करी लेशू। परन्तुवा लडाए मा कोनो रत पहुंच से दिल्ली। आने कोने तकलीप समय साथे वच्छे। चर्चा करवा माटे आपनी साथे त्रण खास महमान। इंडिय वर्सिस एंडिये। मतलब एक लकीर खीच दी गई है कोई इस तरफ कोई इस तरफ मुद्दे कितने सारे है और एक दूसरे पर किचड उच्छालने का एक भी मोका नहीं शोड़ेंगे लेकिन पटना के बाद आज बैंगलोरू और दूसरी तरफ एंडिये की बैठक दिल्ली में दो से तीन मिनिट में क्या बदलाव आप देख रहे है या फिर क्या आने वाला वक्त और ऐसे सर्प्राइजिस देता रहेगा जैसे महाराष्ट में हमने देखा ऐसी रणीतियों के साथ जी आप सब को नमश्कार एक बात हमें समझ लेनी चाहिए कि दो हजार चौबिस दो हज दूसरी बात भारती जनता पार्टी अक्तर भरष्टा चार को मुख्य मुद्दा बनाती है परिवारवाद को मुख्य मुद्दा बनाती है लेकिन आज की तारीक में देखो तो भारती जनता पार्टी के अंदर भी वो व्यक्ती जो भरष्टा चार से ग्रस्त हैं गोटाले बाजबी हैं वो सब मंत्री बने हुए हैं उपमुक्य मंत्री बने हुए हैं इवन मुक्य मंत्री बने हैं कॉन्राड संग्मा उन्ही के अलाइंस में हैं मेगाले से जिसके खिलाब प्रधार मंत्री जी ने भी काफी शर्थ मोले से इलेक्शन के समय में तो कहीं न कहीं कोई भी दल अपनी जो मुल्यों की बात नहीं कर सकता ना इतिक्ता की और मर्यादा की बात नहीं कर सकता तो सभी मुझे लगता कि एक ही किसम की कीचर में फटे हुए है तो इसलिए ये कहना कि बीजेपी सिध्धान्त वादी और अलग है मैं बिल्कुल भी जी मानता बीजेपी इस समय उत्री ही सिध्धान्त ही नहीं जितनी बाकी विपक्षी पार्टियां आज की तारीक में है दूसरी बात जब मैंने कहा कि ये 2019 नहीं है यहां पर जो गटजोड है जो एलाइंस है वो अपने आप पे इस बार एक नई आप्टिक्स लेकर आ रहा है वो बड़ा चैलेंज है बड़ी चुनौती है इस चुनौती के अंदर महंगाई भी है इस चुनौती के अंदर बेरुज़जारी भी है इस चुनौसी के अंदर और बहुत सारे मुद्धे हैं जिनके उपर बात नहीं की जाती है खास वरते अगर नौस जोन में देखो तो हिमाचल और डीमसी के एलेक्शन में विरोधी पक्ष की यानि की कॉंगर्स की विक्स्रीज आई है आपकी विक्स्री आई है इस जोन से बंगाल की पंचायच चुनावा में विक्स्रीज आई हैं साउथ जोन से तरनाटक में वहाँ भी कॉंगर्स की विक्स्रीज आई है तो जोनल दन जोनल अगर आप देखेंगे तो आप आएंगे कहीं ने कहीं भारती जन्ता पार्टी का जो स्थम हुआ करते थे वो गिर रहे हैं इसके बेचैनी बढ़ रही है दूसरी बात विपक्ष में जो एकता है जो 2019 में तो बिल्कुल भी नहीं थी इस बार बहुत गहराई के साथ उसे देखा जा रहा है एक विशलेशक के तोर पर मेरा इंट्रेस्ट हमेशा इसमें होता है कि कौन कितना तयार है अगर बीजेपी तयार है तो मैं दावे के साथ क्या सकता हूँ कि इस रण के अंदर जो 2024 का होगा उसमें विपक्ष भी उतना तयार है तो टीम इंडिया वर्सिस टीम एंडिये जो है ये आपके सामने कुछ बहुत रोचक और बहुत चमतकारी जर्स लेके आएंगे मुझे एक आज बहुत बड़े ये भारत के इंग्लिश भी उस पेपर में एक सेंटरल आर्टिकल भी है लेक भी है जो कि उस वेक्ति के द्वारा है जो कि भारती जनता पार्टी और आरेसस का एक किसम से फॉलवर है वो आज उन्हें लिखा है कि इस डिफिकल्ट फॉर बीजी वीजे पी टू रिटेन फुल मेजॉर्टी और इट्स ओन इन दे नेक्स इलेक्शन तो देल नीज एलाई ये उनका एड़मिशन है मेरा भी नहीं है ये तो हालात ऐसे पैदा हो रहे हैं जहां पर आज भारती जनता पार्टी को एक नहीं बलकि सभी राज्यों के अंदर शैद नाको चने चबाने पड़ें और ये रन जो होगा इसमार शैद 75 सालों के तिहाद का सबसे भीशन रन होगा इसमें कोई भी कसर किसी किसम की छोड़ी नी जाएगी अक्षेप होंगे प्रत्यारोप होंगे आरोप होंगे सब कुछ होगा लेकिन इसमें सबसे बड़ी भूमका होगी जन मानस की जन को क्या मिला है और जन ने कुछ नर्णे दिये हैं बंगाल में दिये हैं हिमाचल में दिये हैं करनाटक में दिये हैं और कुछ हमें इस चौथए कोण को भूलना नी चाहिए यह सिरगों का जो चौथा क्वों जो जनमानस है वो भी एक मन बनाकर बैठा है और एंटी इंकमवेंसी नहीं भूलने चाहिए दस साल के शासं के बाद किसी भी शासं के खिलाब एंटी इंकमवेंसी होती है और वो मुझे लगत 19 से पहले जो विदान सभा इलेक्षन्स हुए मेजर स्टेट्स में ओपोईशन जीता था लेकिन 19 में लोग सभा में थोड़ा पिक्चर अलग था बरत भाई राज के जमीन बचावा माटे अथ्वा तो एक साथे मनीने लर्वा माटे पन सुब बीजेपी माटे पन एंडिये माँ सिच्वेशन शे मेजोरीटी हुआ छता बेजार चो विसमा जी परत भाई परत भाई अवाज पहुची रहो शें सात्याजीत जी अपनी साथे शेए.. सात्याजीत पहुची रहो हो शें मार आपना सुदी हां पहुची रहो है 70 अेar 2000 सार 2001 और पहला पनबिपक शauraisम्मंज पर पर आप अवि उत हुथाओ दख्शन भारत माग थरी थी आब यू पटना मां पान एवू शेने कौन कितलू छोड़े शे कौन कितलू हात माती सरक्वा देशे एक मिनिट भरतबाई नौवा जावी रहे हो शे ये भरतबाई अब आज पहुंची रहे हो शे तो देशके माते माते राश्य वापने थानव में सांखा मिनिट भाँ जोड़े जोक्तोर भी। सितले एक मिन पेढ दावर्ना में कंड़ा हो शे照 तरह हो श्यूदा दावता दीपितलू सबाओ हुएड़धी ड़वर्ता, था चैर भी। बजय हो नगने अगरेस तरह सिपया शभ्सावब जड़ी जड़ेगा जड़ाए तो श्राव मले जड़ी जड़ाए टू डेश देश्त महीत माटे राष्ट माटे लाष्ट माटे देश का नामेद कोणने ना उतानी जड़ी तपास पाष्मा उतानी गर्पकण घर्पकर क्योंटेबचेश्टाय है, आप परिवार बचावा बचावादे चात्ते बचावा बाने तर्टे गर्णा पोबहांडों को परिष्टा जालो नहीं सामें जरक नियाईंत अपाथ से लेए आप अन्हा सामें कि इतै नक्षड मनें एव बचावादेश्टे नखवादेश्ट आपने स्वाड़ी सुपशन तरही प्रेट पुरी थेया पचीद थे सितारा मेचेर्म नो स्ट्रिक्मेंट नमेचेर्में नमेचेर्में जो नहीं कि भए जो हातों अमनों डाष्टी निम्ने कर्पन्दन चे और कि बंगालमा में सामेधरी शीद थे कोई कोवर्य मेढ lai कोई जगा परदेश के घरीं के आढूर के दाथ कोol 낙न हा धीन कोई जंग्या पर देश की गरिए में उसका आद rättवार तरही को डोल Zieं ठीज़ीर्मा यह्थी है श्राण सबस्कान मगे सब्सक्राइब के सब्सक्राइब Oohoda मैं अब रिष्टाचान ने बाद पड़ी संघाई एक तरफ बीजएपी ब्रश्टााचाना ना रक्षन माटे बाद परेशिय करें से बीजी तरफ तो बीजेपी तो यह वह सिंग मशीन है अजीत पवाथी लेने केला चार मंत्री होचे कि बाँ आक्षे प्लाग जिया था बाद मा तमें ने साथे मरीने सरकार बना हो शो अने मुर्वाद तो कॉंग्रेस होई के बीजेपी होई के अन्य दर होई मुर्वाद सरकार मां तकी रहानी सत्ता मां तकी यह वानी रेस छे यह आक्षे पो तमारा पन लागे शे विपक्षी अन्यों व्यों कॉंग्रेस सहित विपक्षी पाटियों पर पन लागे शे का परि सवाल करीश्मार सत्य जीत भाई तकलीफ हेट चे ने एक तरफ रक्षाणी बात आई चे पक बनने तरफ तो ही तकलीफ चे जिनके उपी राजबरत लई लो मने तमारा आवाज बहुस पस्टन जातो भरत भाई ये शू आर्गुमेंट करी ये मने का सू चलो बरत भाई ये एज बातु पर कयू जे पीएम मोदी ये स्टेटमेंट करीओ के तमाम विपक्षी दरो नी जे पाटी मतलब बैठक मड़ी तेमा बदा परिवार माद ने ब्रस्टाचारियों शामिल थेया कोमन मिनिममम प्रोग्राम पर शू सहमती थशे दिनेश वोड़ा जे कयू के आवकते बेजार 24 नू रण गमासान थशे पर कोमन मिनिममम प्रोग्राम थी लईने अमुक जे हाथ मादी सरक्वा देऊ अटवा तो छूटू करू खेल दिली देखार भी ये समस्या रही शे आ जोई रहे चूँ अने गुजराती तरीके मोदी सहीब माटे गवरो हूँ ए स्वाभा भी छे पन आजे बने एमनी खूप दया आएगी मोदी सहीब नी दसा छे हारियो जुगारी बबनु रमे 26 नी सामय आड़त्रिस भेगा करें आएमा ती 20 लोगों तो एवाश है के जमना पेपर पर दाम चे अब भारत्य जनता पार्टी नू मार्केटिंग गिम्मिक 2013 चाली रहूँश है ना देशना लोगों एमना मार्केटिंग गिम्मिक थी मुर्ख बने अगे देशना लोगों जानी गया जितला ब्रस्टाचार यो देश मां छे एमने पोतानी पार्टी मां सामेल करनार सूद नरेंद्र बोधी ब्रस्टाचार ना समर्थक न थी आप आ क्यां सुधी एंडिये नूँ कोई मीटिंग गया दस वरस में थाई नहीं और एकडम एंडिये ने बेगा करानी वात आवी ने एक अकेला सब पे भारी ये जो मोदी साब की बात थी आज इतने बेबस्टियों होए कि 20 लोग 20 पार्टिया 38 में से ऐसी हैं जो सिर्फ पेपर में है कि मोदी को उनके पेर पढ़ने पड़े नद्दा जी को पेर पढ़ने पड़े ये बता रहा है कि देश बदल रहा है विचारदारा बदल रही है अब वो बातों में कोई आने वाला नहीं है जिन्होंने जातिवाद पॉमवाद के नाम पर इस देश का बटवारा किय आज तक किसी भी विरोध पक्ष को जेल में डाल नहीं पाईए क्योंकि गलब फ्रॉड केसिस इस मोधी सरकार ने विरोधियों पे करके लोकशाही का आवाज दबाने की कोशिश सत्या जी अवाज पहुंची रहे होशे मारो तमारा सुधी मुख सिंपल सवाल तमें कि दूप के लेजर सवाओ थी मार्केटिंग नूँ गिमिक्स देल से बीजेपी नूँ तो ये मार्केटिंग नूँ गिमिक्स सो कॉंग्रेस पन क्रेक न तिरी शकी केलमा मुखवाणी देश नी साउथी जुनी पार्टी अध्वा विपक्स पास ये नो तोन न थी भारत ये जनता पार्टी ने देश नी जनता ने याद देवडाई आज ये गोगवारी छापड़े चरी ने पाप फोक्कारी रही छे सवाल तुदी पहुंचतो होई तो अक्वी कांसर ये जो मारे फरीषी एक रियक्षिन माने बरत भाई पासे जहूँपर छे ब्रस्ताचारियों ने पार्टी माल लाई इमने विपक्ता करी गया छे चले आदेश नगो बने लों के गड़बंदन ने अगरे जो नी विचार दाराओं ना जोगार माल लागी जाए एज प्रकार नी प्रोसेस विपक्षो मां शे एज प्रकार नी प्रोसेस एंडी ए बीजेपी मां शे तमाराओ जवाब अदूरों रहे गया हो तो आप प्लीस कंटीनू कर्षो बाद मा दिनेश पह बोराब नखू एकना माटे क्या मादोशी प्रवेड में शेते मादोशी कि लगी माराओ एज बादर हो पर देशनी जनता ने उपिये नामकी परिशी तो आये जू पार्टी छे जनने ड이션े इस माएक्षो गां सवत सेव दाने घृस आधार करा ने पोबालों कर लाईज एज अएज तोटना डीक शीर सिर्कार समेकी शार र Мारभलोष सर्कार को सभेप Göranis कि दोगारा वादे7 गौरह वर्फमन हिस अंगर्षक सर्कार गौरहा जहते हा हुआ। आपने तिहां डिगेत मां समय मर्स है, एक वन्ताईबन, please. आज तोलु बेगे थायुंशे, अनना एक तोलु जे छे, एक पुताने जातने चामरी लचा आए चे, साथ आड नाम बदल में तोलु है, आनने एवु लागती होचे, ते नाम बदल लोग चे. चलो, आमा पन थोडो टेक्निकल इस्वी उचे दिनेशी. जनता इस्वी देन्स पर आगी चे जनता सुपेरे जानेचे अना मूर ढ़ागो. आये प्लान मात्ते है राज्यमा लेदारी पार्टी हो तो आरे एक सामसामे लेदारी पार्टी उपर पेगी फेड़े. एक मंच पर आवी छे, येकी करिवे नी घर पकड दखाई, ये लिज़ हमें तपास दखाई, आ एक मात्र एगंडा छे, रहे वास इंडिया नाम नी, तुम एक कुछुमा केदों प्रवरिभाई, कि इस इंडिया सम्पनी 422 वरस पहला पारस में लूटवा आवी एकी, आजे पर आवी एक रिष्पॉंस बरत भाई, जे आजि़ित पवार पर के जे एंसीपी ना नेता हो उपर अठवार या पहला मोटा मोटा प्रस्टा चारना आक्षे प्लागता होई, पाजी बीज़ेपी ना कारे करता हो पर अपन कन्फियूँज सही जाए जारे पार्टी जोइ पाक छोड़े शे, बीजीपी एथी अलग लड़े शे, अखिलेश साथे मड़े शे, क्यारे तेवर बदलाई जाए जाए छे तो आप परिस्थिती तो रिवान इने, एले मुए कऊशों के एउ तो क्यों वोशिंग मशीन शे, प्रस्टा चाननी बाद बनने पक्षों करे पर एक तरफ आवे तो दाक साफ, पाक साफ, दिनेश्वोरा जी, एक विक रियक्शन आपसे, जो चीज दोनों, अब मतलब रस्टाचारी क्या, मतलब एक सेंटर कोईट बन चुका है, आज भी वही चर्चा हुई, एक जूट होने की बात तो हुई, लेकिन क्या मजबूरी है, दोनों की, सभी विपक्षी पार्टियों की और ये बीजेपी और एंडिये की, कि एक मंस पर आना पड़ेगा, एक लखी खीच नहीं पड़ेगी, दिखे, समय इस्परकार का है कि जहां पर आप बिना गठबंदन की राज नीती पर चले भारत की पर शासर नहीं कर सकते अगर आप सोचते हों कि अकेले सब कुछ कर सकते हैं, एक exception point आये हैं पिछले दो चुनाओं के अंदर, वो exception point हर बार नहीं आएंगे भारत के अंदर अब एक गठबंदन की जो मीती है, वो आप इसको सोच के चलिए कि हमेशा के लिए है हाला कि भारती जनता पार्टी को तीन सोचने वाली बात है, तो कहीं न कहीं जो अंदरूरी डर होते हैं, वो भी इनसान को सताते रहते हैं दूसरी बात, जहां सक करॉप्षन की बात आपने की, भरष्टाचार की बात की, तो भरष्टाचार की उपर प्रधान मंत्री जी नहीं NCPQ पर बहुत बड़े इलजाम लगाए थे सब को तो मंत्री बना दिया तो प्रधार मंत्री जी अपने शब्दों की खिलाफ जा रहे हैं कहीं न कहीं उन्हें भी सोच रहा पड़ेगा कि उनकी जो छवी थी अब लोग उनको उस्चवी के साथ से नहीं देख रहे हैं दूसरा मैंने एक बात कहीं थी ऑप्टिक्स चेंज हो रहे हैं भारत की राजलीती में लोगों की सोच बदल रही है बदलती सोच के अंदर उनकी अपेक्षाएं बढ़ रही है उनको एक बात पता लग गई है कि अगर भारत का विकास हो रहा है 6% की गटिसे 6,5-6% की 7% से तो अधिक सर पैसा कुछ प्राट में जा रहा है आम आद में की प्राकेंट में कुछ नहीं आ रहा है मैं आपको बता हूँ अगर ऐसा होता ऊपने 82 क्रोड़ को लेकिन ये मुद्दे क्या भुना पाएगी विपक्षे भी सवाल है या बरत भाई मुद्दाओं गना शे मुद्दाओं पर वात नहीं थाई अवे तो बस बढ़ने पक्षो बढ़ने गड़ बंदन बचेद बाद थाशे आ मुद्दाओं शे जेना थी सरकार नकारी न शके भारती योली पंचोचे रजा रुपया थी आजे एक लाक पंद रजार पर पहुंचीशे ए समये भारत नू अर्थ विवस्ता वन पूर्ट सेवन ग्रियन अतू बोदर आजे ए 3.5 ग्रियन शुदी पहुंचीशे अमार इकना बने क्या हूँचे के दसमा नंबर ने अर्णा करता बनारे होई और एक विक्ति देश बताओ ये नो मेंगा इद अपरा करता ओच्छो होँचे अमुग जग्या है तकलीप शे बसाची बात कहीत पन आमा सामें वर्ल बेंक नी लोन थी मांडी सामें डेप्त थी मांडी प्रूड ओल बोंस थी मांडी आब अदी बस्तू होँचे जनता बोंग विरी छे सोहे एकसर्थ नो टेक्स बरी होँचे जनता ए पन एक मुद्ध होँचे सत्य जी जी आ बद्धा मुद्धा होँचे अने एक छलू क्विक रिएक्शन येवल एवा माग इस्तामें करू के 2004 थी जनता जे मार्केटिंग नू गिमिक देश ने विरूद काम करी देश के खिलाब वो भड़का रही है जातिवाद के तोर पर सब तोर पर पन अवेश हुचे देश जानी गवी के आ भड़काओ वाट्स अप युनिर्सिटी आ लोगों नी चाल से नहीं आ लोगों अंग्रेजों ना टट्टू होँचे अने अं अजिश जानी चुकियो छे बारत्य जनता पार्टी नी पोल जानी चुकियो छे ने तो गबराई ने अड़त्रिस अड़त्रिस कागणपर्णी पार्टी ओ भीगी करीन चववीस समय अड़त्रिस में आखड़ों मुकी एक मार्केटिंग घिम्मिक करवानी वाथ जया अजिस्ट्राइब करकारी है करकियो अए अजी आलोपो जाने चे के 35 वरसमा कॉंग्रेश नी सर्कार नी 85 नाख करार्ट करूड देओ करीओ तो आलोको 115 न ड़त्रिस में वाद्र्द क्रोड़त्रिस में आम आप अब दह टाम उपना आभ आन वाद्धा मुद्द होए आज है मोगवारी नो मार बदा पर छे वेरोजगार नो मार बदा पर अटला समिनना शी मुद्दाहों से मुद्दावी बुद्कार मा पनाता है बरत बाई पासे चलू रियक्शन बरत बाई जीन बाई जीन से चलू राखिए गड़बन जू चेनाथी तकलिफ शूँशे अ जो घारत छोड़ी जा लोगो जो इंडिया नाम की विरोज हो यह लोगो अने बाई खोड़ी दो पन डरेक वस्तु मन ना थाई दमाम नागरिक हो शे पान बनने पक्षो वे अवाज पोँचीर हो ईब्दा दो समय सात है रहहणा पने मुद्दा चुटनी मा कितला चर्च आई से किमके अंडबत दे सथा केंद्रमां होई शे औने सथा माते जिन नंबर गेम होई से एं नंबर गेम नी हमस्कत अशे अनंबर गेम मां कोन एक जूपता थी आखोड क्रेक करेशे प्रोसेस चालती रेशे औने बेठकों चालती रेशे गना आम थी आम पन थशे न गना अजू टीजर माथी ट्रेलर और पिक्चर बनता पन लोको सामे आउशे के कोन कया वशिंग मशीन मा धुआयो कया मुद्दा नेवे मुकाया धन्यवाद दिनेशी स अगरत भाई चलू रेक्शन नाले शक्यों टेक्निकली कदर तमास वाद नहीं पहुंची रहे हो आसाथे चर्चा महल बसाथ लूज नमस्कार